Hello guys, कैसे हैं आप लोग, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे तो I know भाई लोग ये बहुत ज़्यादा hot topic नहीं है आज कल कले लेकिन ये भी आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि actually मैं आप hotel management के बाद क्या करने वाले हो उसमें subjects क्या होते हैं, ये सारी चीजें भी आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इसलिए मैं आज का वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ कि actually मैं आप पढ़ने क्या वाले हो hotel management क्योंकि यार, hotel management एक ऐसा professional course है जिसके बारे में हमने basically अपनी 12th class था, कुछ भी नहीं पढ़ा होता है, कुछ भी चीज नहीं सुनी होती है तो हमारे पास, जब specially हमारा time था, हमारे time पे लोगों का perception क्या होता था hotel management मतलब बावर्ची या chef धीरे धीरे वो perception change होआ, hotel management मतलब chef या manager तो ऐसा नहीं है, बहुत कुछ चीजें होती है hotel management के अंदर फिलाल मैं आज बताऊँगा आपको चार major departments के बारे में जो आपके होते हैं, चार major subjects तो आज की वीडियो में केवल मैं इस सर्फ as a subject ही नहीं बताऊँगा तो BBA in hotel management कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, excluding specialized diploma तो वहाँ पे आपको ये सारे जितने भी courses होते हैं, इन सब में आपको चार major departments के चार subjects पढ़ने ही पढ़ेंगे तो आज उनके बारे में ही मैं आपको बताने वाला हूँ, चलिए शुरू करते हैं तो यार ये जो चार subjects होते हैं, या चार departments होते हैं, जिनके चार subjects होते हैं उनकी अगर मैं नाम बताऊँ तो ये namely होते हैं, front office, housekeeping, food and beverage service और food production तो पहले number पे आता है आपका front office, front office as a department क्या काम करता है, उसके बारे में पहले बता देता हूँ basically front office department आपने देखा होगा, जो reception area होता है, hotel में, वहाँ पे जो लोग खड़े रहते हैं, जो basically guest को welcome करते हैं उनका registration करते हैं, उनकी details वगरा भढ़ते हैं, उनको key वगरा देते हैं, payments वगरा लेते हैं और साथी साथ telephone handling करते हैं, कोई भी guest की complain है, उसको वो सुल जाते हैं, ये सारा basic काम होता है, उनका front office वालों का तो ये जो basically department होता है, ये होता है आपका front office, तो भई इसमें आपको पढ़ना क्या होता है, तो basically जब आप front office में आपको पता है, आपको ये सारा काम करना है तो पढ़ने के लिए इसमें होता है कि भई, hotels में होते हैं बहुत तरीके के rooms, तो उन सारे तरीके के rooms के बारे में आपको पता होना जरूरी है, कोई single room है, कोई double room है, कोई king size bed वाला room है, कोई kawana room है, कोई duplex room है, तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाते हैं कि अलग का process क्या होगा, एक standard operating procedure होता है, तो यह जो SOP सब्द है ना, जो अभी मैंने बोला, standard operating procedure, SOP, यह आपको बहुत ज्यादा सुनने को मिलेगा आगे, क्योंकि इसका मतलब होता है, एक काम करने का proper तरीका, वो चीजें आपको सिखाई जाएंगी, जो कि हर hotel में थोड़ी अलग हो स बहुत सारे तरीके के होते हैं, उन सारी hotels के बारे में आपको सिखाया जाता है, और इसके लाब भी बहुत सारी चीजें जो अगर मैं बताने लगूँगा, तो आपको शायद वो समझ ना है, तो इसलिए यह सारी चीजें आप पढ़ते हो, लगभग आपके 3 साल के लिए, अगर आप degree course कर रहे हो, या फिर diploma कर रहे हो, तो एक साल के लिए आप यह सारी चीजें पढ़ोगे, एक basic overview लोगे, second number पर आता है आपका housekeeping, जो कि department responsible होता है, पूरे hotel की cleaning के लिए, और उसकी basically देख रेक करने के लिए, चाहे आपका guest room हो, guest washroom हो, restroom जिसे हम बोलता है, hotels में, य या फिर public area हो, जहां पर हर को ही जा सकता है, restaurants हो, कुछ भी हो, इन सारी जगे की cleaning and upkeep है, इसका काम होता है housekeeping के पास, तो as a department housekeeping वालोगा काम होता है cleaning का, तो आई नो कई लोगों के दिमाग में एक छोटा सा doubt आ जाता है, कि यार हम लोग ये काम क्यूं करेंगे, cleaning के लिए हम ल manage करना सीख रहे हो, तो उसके साथ-साथ आपको वो काम करना भी आना चाहिए, इसलिए जब आप एक होटेल में जाते हैं, तो आपको सारा काम करना पड़ता है, so that आप जब future में manager बनोगे, तो आप उस काम को समत सकोगे, कि कितने अच्छे से वो काम कैसे किया जाता है, ओकी तो housekeeping as a subject आप इसमें पढ़ते क्या हो, इसमें basically आप इसमें भी types of rooms वगरा पढ़ते होगे, किस-किस तरीके के rooms होते हैं, उसमें cleaning कैसे की जाती है, क्या procedure होता है, साथी साथ आपको बताया जाता है कि भई, bed making कैसे करनी है, bed making देखो घर वाली bed making नहीं कि चद्दर आपको पता है, अगर हम Lysol यूज कर रहे हैं, Lysol कहां के लिए यूज करते हैं, वो आपको पता है, उसी तरीके से hotel में R1, R2, R3 नामके chemicals होते हैं, और बहुत सारे chemicals होते हैं, उनको आप किस जगे पर यूज करते हो, वो चीज़ें आपको बताई जाती है, साथी साथ सिखाया जाता है, towel arts, towel arts, basically bed में आपके अलग-लग तरीके के towel से arts बनाई जाती हैं, चाहे हो, हाती बनाया जाए, swan बनाया जाए, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जो कि basically कई बार honeymoon couples के लिए आप देते हो, as a, you know, decorative, तो शायद आपने देखा भी हो, नहीं, आपने क कैसे देखा होगा, खेर, तो ये सारी चीज़ें आपको सिखाय जाती है, housekeeping में as a subject, इसके बाद चलते हैं, third number के subject में है, जो कि है आपका food and beverage service, तो यार इस department के बारे में इसके नाम में ही है, जैसे कि food मतलब खाना and beverage, beverage मतलब कुछ भी पीने की चीज़ें, तो उसकी जो आप service करते हो, उस department को बोलते हैं, food and beverage service, food and beverage service department as a department, इनका काम होता है, restaurants की take care करना, bar की take care करना, cafes वगेरा, ये सारे जितने भी इसमें employees आपको दिख जाते हैं, ये सारे आपके food and beverage service के अंडर आते हैं, तो as a subject आप इसमें क्या पढ़ते हो, basically इसमें as a subject आप बहुत सारी चीज़े पढ़ने वाले हो, और for that matter, हर subject में आप बहुत सारी चीज़े पढ़ते हो, basically आप जो food service करने वाले हो, जो आप serve करते हो food guest को, वो food में क्या ingredients है, किस तरीके से बनाया है, क्या process रहा है, और उसको किस तरीके से बनाया गया है, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ा ही जाती है, और साथी साथ इसमें आपको और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ा ही जाती है, जैसे कि types of menu, आपको restaurant तो पता होगा, cafe तो पता होगा, लेकिन इनके भी बहुत सारे types होते हैं, वो सारी types आपको बताया जाते हैं, service, जो आप service सुन रहों कि भाई, खाना लेके guest के आगे process क्या है, किस तरीके से बनती है, क्या-क्या उनके अंदर होता है, और आप उनकी service किस तरीके से करते हो, साथी साथ इसमें आपको cocktails, mocktails के बारे में भी सिखाया जाता है, तो ये सारी चीज़ें आपकी आती है, food and beverage service के अंदर, last but not least, आपका जो fourth major department और fourth major subject आपका होने वाला जिसमें आपको basically काम करना होता है, आपको पता ही है क्या करना होता है, आपको food बनाना होता है, अलग-लग तरीके के food होते हैं, वो सारी चीज़ें आपको बनानी होती है, take care करना होता है, जो भी food items आपको मिल रहे हैं, उन सब चीज़ों का कुछ भी चीज expiry नहीं होने कोई भी ये चीज, सारी चीज़ें आपको देखनी होती है Now as a subject आप इसमें क्या पढ़ते हो तो as a subject basically आपको इसमें पढ़ाया जाएगा शुरुवात में कि भहिया types of cuts क्या होते हैं, julienne, mere poor, dice cut वो आपको करना भी सिखाया जाएगा practical में साथी साथ आपको सिखाया जाएगा कि types of cooking क्या होती है तो भहिया cooking का मतलब दाल चावाल बना देना ही नहीं होता है या फिर सबजी रोटी बना देना ही नहीं होता है There are a lot of cooking methods जो कि आपको सीखने पढ़ेंगे सबसे पहले आपको समझने पढ़ेंगे वो ही आपको इसमें समझाया जाता है और साथी साथ आपको practically करवाया भी जाता है साथी साथ आपको soups बनायाने सिखाया जाएंगे salads, main courses, कौन सा किसके साथ कौन सा continental menu है, कौन सा Indian menu है Indian menu क्या होता है, continental menu क्या होता है oriental menu क्या होता है, Chinese menu क्या होता है ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी, ये सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी, उनके ingredients क्या होते हैं, उन सब की पहचान करना आपको सिखाया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें आपको सिखाई जाती है, food production के subject में, तो guys ये थे आपके चार basic main subject, जो कि आपके core subject होने वा लेकिन ये चार subject आपको पूरे तीन साल अगर आप degree कर रहे हैं, तो पढ़ने ही पढ़ेंगे,